चीन और भारत के सीमा पर लगातार बढ़ते गतिरोध के चलते दोनों देशों के बीच काफी तनाव हो गया है जिसको बादचीत के जरिये सुलजाने के कोशिशे की जा रही थी तुधान मंतरी नरेंद्र मोदी, रक्षा मंतरी राजनाद सिंग अलग-अलग तीनों सेनाओ के प्रमुखों के साथ और सीडियेस जेनरल विपिन रावत के साथ इस मुद्दे को लेकर मंधन कर चुके हैं लेकिन अब लगता है चीन बादचीत नहीं बल्कि युद्ध चाहता है तभी तो चीन के राश्ट्रपती श्री जिन पिंग ने अपनी सेना को युद्ध के लिए तैयार होने के निर्देश दे दिये हैं ये निर्देश सिर्फ भारत से तनाब के लिए नहीं बलकि अमेरिका और आस्ट्रेलिया से भी तनाब के लिए हो सकते हैं क्यूंकि कोरोना की उत्पत्ति को लेकर चाइना की अमेरिका और आस्ट्रेलिया से भी रिष्टे काफी खराब हो गए है फिर भारत को तो वो भारत-चीन वॉडल पर लगातार ललका रहा है भारत में घुसपैट कर रहा है हलंकि भारतिय सेना भी चीनी सैनिकों को मुटोड जवाब दे रही है लेकिन राश्ट्रपती की तरफ से यूटी की तैयारी के निर्देश दिया जाना वो भी ऐसे समय में जब दुनिया कोरोना जैसे महा संकट से पहले ही जूज रही है काफी हैरान करने वाला है मंगलवार को सेंट्रल मिलिटरी कमिशन के बैठक में जिनपिंग ने कहा पीपल्स लिबरेशन आर्मी के सैनिकों के प्रशिक्षन को व्यापक रूप से बढ़ाया जाए और सेना को युद्ध के लिए तैयार किया जाए शी ने आदेश दिया है कि सबसे खराप स्थिती की कलपना करें उसके बारे में सोचें और युद्ध के लिए अपनी तैयारियों और प्रशिक्षन को बढ़ाएं तमाम जटल परिस्थितियों से तुरंत और प्रभावी तरीके से मिप्टें साथ ही पूरी द्रड़ता के साथ राश्ट्रिय संप्रभुता, सुरक्षा और विकास संबंधी हितों की रक्षा करें इसके लावा जिन पिंग ने कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ने में चीन के प्रदर्शन ने सेमी सुधारों की आवश्रक्ता को दिखाया है देश के सशस्त रुपलों को हमारी के बावजूद प्रशिक्षन के नए करीकों का पता लगाना चाहिए इस दोरान जिन पिंग ने ताइवान और होंग कॉंग को लेकर भी बात की उन्होंने ताइवान के नेताओं के साथ बाच्चीत और जिप्लोमेसी को बढ़ाने पर भी बात की कहा कि जरूरत पढ़ने पर ताइवान के खिलाफ बल प्रयोग किया जाएगा होंग कॉंग को लेकर चीन में कहा नए कानून से लोकतंत्र समर्था कांदोलन कारियों पर नकेल कसी जाएगी आपको बता दे कि चीन ने भारत चीनी सीमा पर सिर्फ अपने सैनिकों के संख्या नहीं बढ़ाई है बलकि उचाई वाले लाके में उडान भरने के अनूपूल लडाकों विमान J11 और 16S को भी ऑपरेट करना शुरू कर दिया है तो इस बाद से आपको अंदाजा लगी गया होगा कि चीन ने अपनी ताकत को इन दिनों में कितना बढ़ा लिया है और ऐसा नहीं है कि चीन पर कोरोना ने असर नहीं किया बनके चीन में तो कोरोना ने दुबारा भी दस्तक दी है लेकिन चीनी राश्ट्रुपते योध्य चाहते हैं जिसके लोनों ने पेसेना को भी तयार रहने के निर्देश दे दिये